गुजरात के अहमदाबाद में कोरोना वायरस का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। ऐसे में गुजरात सरकार ने अहमदाबाद में शुक्रवार यानी आज रात से सोमवार सुबह तक कंप्लीट कर्फ्यू लगाने का ऐलान किया है। इसके तहत 20 नवंबर से 23 नवंबर तक अहमदाबाद में कर्फ्यू रहेगा। इस दौरान केवल दूध, दवाई और राशन की दुकानें ही खुली रहेंगी। उधर गुजरात के स्कूल कॉलेज भी कोरोना महामारी के कारण 23 नवंबर से नहीं खुलेंगे। गुजरात प्रशासन ने कहा, राज्य सरकार ने अहमदाबाद में 20 नवंबर से रात 9 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक रोजाना कर्फ्यू लगाने का फैसला लिया है। ये फैसला तब तक लागू रहेगा जब तक गुजरात में कोरोना वायरस की स्थिति बेहतर नहीं हो जाती। आपको बता दें कि गुजरात में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के बारह नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही गुजरात में संक्रमितों की संख्या बढ़कर एक लाख नब्बे हजार से ऊपर हो गई है। हालांकि अच्छी खबर यह है कि इसी बीच 1200 से ज्यादा मरीज ठीक भी हुए हैं। वहीं इस खतरनाक वायरस से गुजरात में बीते एक दिन में आठ और लोगों की जान गई है, जिसके बाद राज्य में कोरोना से मरने वालों की संख्या बढ़कर 3823 हो गई है।